आज का व्लॉग शुरू करने से पहले आपको ना एक कहानी सुनाना चाहिए वो कहानी ऐसी है जिसके साथ हम सब रिलेट कर सकते हैं मतलब वो हर किसीने बच्पन में वो कहानी सुनी होगी किसीने अपने मम्मी बापा से सुनी होगी किसी ने अपने नानानी से सुनी होगी, किसी ने अपने दादादा से सुनी होगी, पर सुनी जरूर होगी, यह मैं शर्त लगा के बोल सकता हूँ, वो है भूत की कहानी, याद है हमारे को जब हम बच्पन में छोटे होते थे, बच्पन में सब छोटे होते हैं, पर जब हम छो तो भूत आजाएगा, पढ़ाई नहीं की तो भूत आजाएगा, इस तरीके से ही उनको हमने समझा समझा के, इवन मैं खुद ऐसे ही माँबाप ने हमारे को भी ऐसे समझाया, फिर जब बच्चा बड़ा हो जाता है, और जब भूत से डर रहा होता है, तब माँबाप क्या ब कोरोना बहुत ही खतरनाक है, बहुत ही डेंजरस है, अगर आप बाहर निकलेंगे तो आप मर जाएंगे, आपकी डेथ भी हो सकती है, आपके अंदर वाइरस इंफेक्ट हो सकता है, और दो माईने से सब घर के अंदर बैठके जब डर गए, जब सबने एक्सेप्ट कर लिए कि ये बहुत ही खतरनाक चीज है, उस टाइम के बाद ये लॉकडाउन खुल रहा है, लोग सडकों पर वापिस जा रहे हैं, वैसी नॉर्मल तरीके से, और आप बोल रहे हैं कि कोरोना कुछ नहीं है, समझरे मेरी बात की मतलब आप बोल रहे हैं कि भूत नाम की कोई चीज है इने, तो ये कहानी सुनाने का रीजन यही है, भूत भी उसने देखा है, वो नहीं चाहेगा कोई और बूत देखे और जिसने कोरोना देखा है, वो नहीं चाहेगा कोई और ये कोरोना को छेले, तो इसलिए मेरी आप से यही रिक्वेस्ट है, अगर लॉकडाउन खुल जब तक आपको ज़रूरी काम ना हो तब तक आप बाहर ना निकले और निकले भी तो प्लीज सेफटी के साथ निकले क्योंकि आपकी जान आपके हाथ में हैं लॉक्टान खुलने का मतलब यह नहीं है कि कोरोना खतम हो गया है बीमारी वहीं की वहीं है इवन केसे स्पीड से बढ़ रहे हैं केसे में कभी नहीं आई इवन डेथ रेशो भी बढ़ता जा रहा है तो मैं आपसे इतनी ही गुजारिश करूंगा कि आप जब भी निकले प्लीज बिना काम के ना निकले और निकले तो प्लीज सेफटी के साथ निकले मास्क सैनिटाइजर सब चीज़ों का ख्याल रखें नहीं तो दिक्कत आपको आपकी फैमिली को और सब को हो सकते हैं प्लीज भूत है है समझेजे इस बात को कि कोरोना है अभी और हाँ एक इंपोर्टन चीज और कि काफी लोग मेरे को अपनी स्टोरी में टैक कर रहे हैं कि मेरे चैनल का कॉंटेंट उनको नही कि अपनी सब्सक्राइब कर लेते हैं तो मेरे को ऐसा लग रहा है कि कुछ ना कुछ ऐसा ग्लीच आरका है चैनल में जिसकी वज़ासे मुश्टी लोग ऑंसस्क्राइब हो रहे हैं या सब्सक्राइबर बढ़ नहीं रहे हैं I don't know कि वीडियो नहीं दिखा रहे हैं सब्सक् तो आपके बाल इदर उदर और सही तरीके से नहीं बढ़ेंगे जिस तरीके से आप उसको मेंटेन करना जाते हैं तो इसलिए आपको सही प्रोड़क्ट यूज करना बहुत ज़रूरी है तो बालों की केर करने के लिए मैं यूज कर रहा हूं मामा अर्थ का अनियन हेर और सबसे अच्छी बात क्या है इसके उपर यह कॉम नेक लगा होता है जिसके साथ आप बालों पर अच्छे से इसको यूज कर सकते हैं और तेल आपकी जड़ों तक पहुंचता है समझ रहे हैं मतलब हमको बाल हटा हटा कर नहीं करने बड़ते हैं इससे जड़ों तक पहुंचता है इसके इंग्रीडियन्ट क्या के हैं इसके अंदर है सनफ्लोर ओयल, जोजोबा ओयल, अल्मन्ड ओयल, ब्रिंग राज ओयल एक्स्ट्रेक्ट है इसके अंदर क्या बात है जी बहुत ही अच्छा है मतलब यह हमारे बालों की जड़ों को भी मजबूत करता है और बालों की ग्रो करने में भी मदद करता है समझ लीजिए इस बात को और मामार्थ के जितने प्रोड़क्ट है वो केमिकल फ्री है नेचरल इंग्रिडियन के साथ बनते है और मामार्थ की सबसे अच्छी बात क्या है कि यह प्लास्टिक पॉलिटिव है यह जितना प्लास्टिक यूज करते है उससे ज्यादा प्लास्टिक रिसाइकल करते है क्या लिसा किसम बात हैं। नूर खान आए हो नूर खान मारे जारें। आज इसकी गाड़ी नहीं लेकर जारे ही। आज हम लेकर जायेंगे बाइक cord क्युंकि जो हमने भाइक क Vere जब ठीक करण्ट na करन्ट उप डूट चूगल आज हम एम पैसेंजर हैं। आज यह पीछे बैठेंगे, आपने मास्क ले लिया है, सब कुछ रेडिया है, सब कुछ रेडिया है और बाइक का जो करंट है, इतिंक हमारी बाइक भी गल्फ्रेंड ढूंड रही है, इसके करंट कहीं खो गए है एक काम तो यह है, और दूसरा काम, इंपोर्टन काम क्या है, कि बाइक में जब बारिश शुरू हो जती है, तो तीन-चार महीने रुकती नहीं है राइड विलेवाले, जो महारास्ट्र वाले, वो समझ रहेंगे तो इसलिए हम दो बाहीने से घर पर नहीं है, सबसे बड़ी प्रप्ट्म यह और घर की कोई देखवाल नहीं है तो आपने सोचा है पहले बाइट किक राएंगे फिर घर जाएंगे और घर को थोड़ा सुरक्षित धंग से करके आएंगे तो यह हमारी बसंती रेटी है हम रेटी है नूर खान रेटी है अभी तो करंट है इसके अंदर जो इतना करंट है आज सुपह मेकैनिक को बुलाया थ तो इतनी दूर में हुमारी लग चुकी है तो अब इसको वापिस कड़ी करते हैं गाडी पर जाते ह Bureau का काम के आज समाल के भास ट्रीज़ीह हम यह द्राइवर हो गया अब में क्या होगा हूँ व्य हूं पर आज गर श करर आदे अख ओ 생각 है अब अभी सख त+. जो प्राष ज जरूरी यह जाना, इसलिए गर पर जा रहे हैं पहली बार हमारी लिफ्ट का शीशा आपको इतना चमकता हुगा दिख रहा हुगा हमारी लिफ्ट देख वार किती चमक रही है, जिल खुश हो गया, मतलब देख पे इस लग़रे किसी होटल में जा रहा है, जिल भी अच्छा कर रही है, वह सेनिटाइस के बरे से रहे है पर्फक्ट अच्छा लग रहा है लड़का फाइनली फाइनली दोस्त, घर पर पांच गए हैं लाइट जलाता है, पंका जलाता है, जो के ताहँ है लग रहा है आज कम पीटाशक है, आप तो होम स्वीट होम तो घर में गुस्ते हैं सबसे पहले इंसान देख ड़ता है किछन तो यह जाने से पहले हमारे किछन की रहत ऐसी थी पहले हम खिड़की खोलते हैं ताकि थोड़ी जी घर को हवा लग जाए प्लीज खिड़की कुल जाए तो कितना तगड़ा बंद करके गए हैंगे घर को थोड़ी जी हवा लगनी ज़रूरी है बरतन इतने गंदे थे और आपको बता कि यहां से घर में अगर जादा बारिश ह तो पिछली बार बारिश में पानी गिरा था बट इस टाइम क्या हो गया कि जो हमारा बिल्डिंग है उसके उपर वो नीला चपरा लग गया अगर मुंबई वाले समझ जाएंगे कि नीला चपरा कितना इंपोर्टन है चै कितना भी रही सो अमानी भी क्यों ना उसके घर प जगा नहीं पेचिए पर सब्सक्राइब जगा लेड़ा एक्डिकी भी हम खोल देते हैं तो अबारी भी थोड़ी सी खोल देते हैं ताकि उसमें भी हवा लग जाए राइट विटे सही है किसे नूर भी बोल रहा सही है तो मैंने यह कपड़े लगाने आया था कि आलमारी पर नूर का सजेशन कोछ हो रहे है नूर आप क्या कहना चाते हो वह कबड में रखके ना अभी बारिश के मौसम में इसके अंदर कपड़ों में मौस्टर लग जाएगा तो इससे बेटर है इसके ओकर बेडशी ऐसे डाल लो वह जादा बेटर है तो ठीक है यह करते है में कुछ बच्चा है हमारे इस पर चद्द डाल देते हैं कि यह बहुत महंगी कपर है फ्रिज जो था वह हमने चलता छोड़ा था और यह देख सकते हैं फ्रिज पर इतनी सारी मैगनेट लगी है मतलब यह इसलिए हैं क्योंकि यह जगा पर हम घूम के आच चुके हैं कितन घूमता था रडका यह हमने चोड़ा दिन सोचाता लॉक्डाउन होएगा और यह हमने चैलेंज लिया था कि ट्षटे जो अभी तक खुला ही नहीं मतलब अगर सोचे मैं चोड़ा दिन तक अधर होता तो मैं मर नहीं जाता है मैं इस गंदा नहीं बोलती होते हैं बट थें आप समझ सकते हो मतलब अपने घर पर कितने दिनों बाद सुकून से बैठा हो भूआ मैं यहां घर आया हो मैं चाहता हूं यार यह लोगडाउन जल्दी से जल्दी खतम हो जाए पर यह लोगडाउन पता कब खतम होगा जब हम घर पर टिकर समझ दारी के साथ काम करेंगे ऐसा नहीं कि खुल गया और काम बहार निकलना शुरूर मतलब यह सोचो कि सरकार ने बोल दिया कि खुल गया है इसका मतलब कोरोना खतम होगया बिल्कुल नहीं तो यह आपके उपर समझ दारी है मैं सिर्फ यहां पर आया हूँ कि मेरे को लग रहा है कि घर को एक वर सम्हालना जरूरी था नहीं तो शायद मैं भी निकलता इतने दिन होगे सिर्फ राशन नेने के लिए निकलते हैं बहुत जिम्मेदारी के साथ लगे हूँ है आत्मनरिबर कितने भी होगे हैं पर काम प कि कर दो गया रहा है है ह।ग है ह।ग है ह।ग है ह।ग है इंड बू्य कर दो ह।ग है ह।ग